सुप्रभात बच्चों, मैंने आपको शेर और चूहा की कहानी के बारे में बताया था, आपको पसंद आई होगी। आज मैं आपको एक गद्यांश पढ़ाऊंगी जिसे आपको पढ़ करके समझना है। हाँ तो बच्चों, ये गद्यांश देखो। एक दिन यश छत पर बैठा था। वह चिड़ियों को उड़ते हुए देख रहा था। उसे चिड़ियों को उड़ते देखना बहुत अच्छा लगा। अब उसके मन में भी चिड़ियों की तरह उड़ने की इच्छा जाग उठी। एक दिन वह गर्मियों की छुट्टियों में अपने परिवार के साथ हवाई जहाज से घूमने गया। यश को हवाई जहाज में से चलते हुए बादल बहुत अच्छे लग रहे थे। वह बहुत खुश हुआ। अब ये गद्यांश आपको समझ में आया होगा। नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब आप प्रश्नों के उत्तर बताना। यश को क्या देखना अच्छा लगता था? यश को चिड़ियों को उड़ते हुए देखना बहुत अच्छा लगता था। यश के मन में किसकी तरह उड़ने की इच्छा जाग उठी? यश के मन में चिड़ियों की तरह उड़ने की इच्छा जाग उठी। यश किसके साथ हवाई जहाज से घूमने गया? यश गर्मियों की छुट्टियों में अपने परिवार के साथ हवाई जहाज से घूमने गया। यश को चलते हुए बादल कैसे लग रहे थे? यश को हवाई जहाज में से चलते हुए बादल बहुत अच्छे लग रहे थे। तो ये गद्यांश आपको समझ में आ गया होगा। ये आपके नीचे प्रश्न दिए हुए हैं, इनके उत्तर आपको कॉपी में करने हैं। धन्यवाद।